इस दोस्तों रियलमी नार्जो श्रीज को लेके मैंने एक शौर्ट रिव्यू दिया था पहले फिर मैंने एक फुल रिव्यू दिया जब वह लूंच हो गये और आज मैं आपके लिए लेकर आगया हुए रियलमी नार्जो 10 फोन तो करेंगे इसकी आज अंबॉक्सिंग और देखते हैं क्या इसके अंदर कैसा है यह फोन सबसे पहले इसकी अंबॉक्सिंग करते हुए मैं आपको दिखा दो क्या निकलता है इसके अंदर तो यहां पर सबसे पहले निकलता है यह फस्ट सेक्शन देखते हैं इस फस्ट सेक्शन के अंदर क्या निकलता है और इसको मै मिलता है कुछ अपके काम की चीज पढ़ लेना इसको अब देखते है का निगलता है एक फोन इसके बart nur देखते हैं पड़ने को मिलता है आपर का सर्फ सी केक्ल और देखते हैं इसके इंटर चार्जर निकलता है को इसारी और देखते है कैसा है यह phone इसकी सारी protection तो देखें यह है हमारा realme narzo 10 phone back side से इसकी look बहुत ज़्यादा सुनजर है एक दम sexy look है इसकी और यहां पर यह बैक-sides में look है यह lining वाली look है मैंने अपने review में बताया भी था आप देख सकते हो ध्यान से देखना यह लाइनिंग वाली लुक को कितनी अच्छी कूल लुक लगती है और यहां पर यह मिलता है कि फिंगर्प्रिंट सेंसर और यह मिलता है 48 में पिसल का क्वाइट कैमरा सैटप साथ में LED फ्लेशलाइट और नीचे की साइट में यहां पर मिलती है यह रियल्मी की ब्रैंडिंग बहुत ही सुन्दर है और वाइट कलर में यह फोन बहुत ही सुन्दर लगता है मुझे यह है डैट वाइट कलर और डैट ग्रीन कलर में आपको फोटो में दिखा लेता हूँ यह है डैट ग्रीन कलर और और चीज़े इसकी मैं मिलता है کہ speaker औरहाँ पर मिलता है यह ऐख चाटे मिलते है यह iphone ऐए कैसे दूर्व मैंक्रो फोन मिलते है औरहाँ अपर यह मिलती है और यह इसकी लुक ऐसी और यह मिलती है तो है एमुलेड reinforce एक्सपीरेंस तो नहीं मिलेगा एमलेड तो छोड़ो फुल में प्लस का यहां पर एक्सपीरेंस नहीं मिलेगा आपको सिर्फ HD-DISPLAY में मिलती है आपको मिनि ड्रॉप नौच के साथ इसमें लिग ऑवबा है एक जाफी कैमड़ा और यहां पर आप नीचे से edge देख सकते हो, यह थोड़ी सी जादा है और इसके features बता देता हूं, सब से पहले बात करते हैं इसके camera के बारे में, और जो ये है camera, यहां पर आपको मिलता है 48MP का primary camera, then आपको मिलता है 8MP का ultra wide-a-r camera, प्लस आपको मिलता है 2MP का macro camera, प्लस 2MP का depth sensor, और front, यह मैं आपको कुछ samples दिखा लेता हूँ, यहाँ पर यह मैंने normal camera से click करी photo, then मैंने 64 megapixel से click करी, अच्छी clarity के साथ photos आई है, then मैंने यह photo click करी portrait mode से, बहुती अच्छे तरी किसे इसने back side को, और यहाँ पर pano mode और यह pro mode मिल जाता है, slow motion में आप video बना सकते हो, इसमें ultra macro mode मिल जाता है, और बहुती अच्छे अच्छे features हैं इसमें, और video आप इसमें 1080p तक record कर सकते हो, 4K video recording का system इसमें नहीं मिलता, और बात करते हैं front cameras की बारे में, front camera इसमें 16 megapixel का AI selfie camera, यहाँ पर आप super bright selfies क्लिक कर सकते हो, मैं आपको एक sample दिखा देते हो, अब आप देख रहे होगे, यहाँ पर इसने कुछ बहुत जादा brightness ला दी मेरे face पे, इतनी में brightness मुझे अच्छी नहीं लगती, और जो यह brightness लेकर आए हैं, तो यह बहुत ही जादा है, तो मेरे support, जिससा अब अपने phone को जल्दी से charge कर सकते हो, और processor इसमें मिलता है, MediaTek Helio G80 processor, जो एक ठीक processor है, ज्यादा अच्छा processor तो है नहीं लवप मेरे sinप जैनी, तो में खिसे कर सकत दादा ज्यादां को जगभा तो मेरे सकत olduğert ज्ब पिसे चानेhen खंच लादा ब्म, जさん सब्सावाब Amin तो दोस्तो इस phone के मैंने सारी feature अब को बता दिये बट यहां पर रह गया यह fingerprint scanner दिखा दो यह कैसा है यह कैसे काम करता है सर से पहले इसको set up कर लेते हैं हाँ पर हम जाएंगे settings में दैन हमें जाना है fingerprint face and password और add fingerprint यहां पर यह त्री सेकंड्स का टाइम दिखा रहा है यहां ने चुन्टीन्यू किया और यहां पासवर्ड डाल दिया इसको मैंने वेरिफाइब कर दिया यहां पर यहां पर यहां पर यह किस तरह से वर्क करता है तो आप देख सकते हो यहां पर यह कितना फास्ट है यहां पर मैंने हल्का से ilust करने की देरी है और यह उन्लॉक हो जाता है आब ध्यान से दूंब आधिकना हल्क साथ करोंगा और यह उन्लॉक हो जाता है 1992 कि मैं दुबारा दिखा देता हूं कि इस फोन के मैंने सारे फीजर्स आपको बता दिये अब बात करते हैं प्राइस के बारे में 11,999 रुपीज में अवैलबल हो जाता है 4GB 128GB वाला वेरेंट सिर्फ इसमें एक ही वेरेंट मिलता है 4GB 128GB और देट वाइट ग्रीन दो कलर मिलते हैं तो मेरे साब से 12,000 रुपे में ये फोन बहुत अच्छा है हलाकि यहाँ पर कुछ लेटेस्ट फीचर नहीं मिलते हैं जैसे कि यहाँ पर आपको यह मिनी ड्रॉप यहाँ पर आपको यह वाला जो सेंसर यह बैक साइड में है यह होता तो थोड़ा लेटेस रहता तो यह सब चीजों की इसमें कमी है तो मेरे साब से जो भी है यह एक फोन रियल्मी नार्जो 10 जो 12,000 रुपे में अच्छा रहेगा आपके लिए अगर रेड्मी नोट 8 आप लेना चाहो वह 11,500 रुपीज का है तो मैं आपको मना करूंगा आप वह मत लेना क्योंकि उससे ज्यादा बैटर है यह फोन इसके कैमरा इसकी बैटरी और बाकी सब फीचर उस फोन से ज्यादा बैटर है और दोनों फोन के मैंने कैमरा भी देख लिए कंपेर करके रियल्मी नर्जो 10 का कैमरा ज्यादा बैस्ट लगा और ज्यादा अच्छा फोन है ज्यादा सॉलिड फोन है वेट भी इसका 200 तो 210 ग्रैम का है थोड़ा भारी यह सेप को कम्प्रमाइंस करना पड़ेगा तो कुल मिलाकर जो भी है यह कहानी है रियल्मी नर्जो 10 की मेरी ब नहीं पोड़ेगा इस पोन की तो जो भी आपका अपिने नीचे कमेंट करके बता दहिंए और कमेंट करने के पहले ऊपर हो का झाल झाल